नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का गोपाल आश्रम अखाड़ा मथुरा में। आपको मैं बताना चाहूँगा कि आज इस अखाड़े पर प्रदेश के ऊर्जा मंत्री श्रीकांत शर्मा जी पधारे और उन्होंने सभी पहलवान जितने भी हमारे खिलाड़ी हैं जो यहाँ पर पहलवानी कर रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, उन सभी को अपना आशीर्वाद दिया। इस मौके पर शिवाली चतुर्वेदी जी एवं नरेंद्र खलीफा जी ने श्रीकांत शर्मा जी को पटुका उड़ाकर एवं उन्हें पगड़ी पहनाकर उनका स्वागत एवं सम्मान किया। आप देख सकते हैं श्रीकांत शर्मा जी ने हमारे सभी पहलवानों के साथ मिलकर पूरे गोपाल आश्रम अखाड़े का भ्रमण किया। इस वक्त आप देख सकते हैं हनुमान पहलवान, दीपू पहलवान, नरेंद्र खलीफा जी, शिवाली चतुर्वेदी जी सहित सभी समस्त पहलवान मौजूद। आपको बताना चाहूँगा कि इस अखाड़े पर पहलवान निरंतर अभ्यासरत रहते हैं। इसी बात को ध्यान में रखते हुए माननीय श्रीकांत शर्मा जी इस अखाड़े पर पधारे, जहां पर नरेंद्र खलीफा एवं शिवालय चतुर्वेदी जी सहित हनुमान पहलवान, मुरारी पहलवान, दीपू पहलवान सभी पहलवानों ने मिलकर संयुक्त रूप से श्रीकांत शर्मा जी का स्वागत किया। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से इस अखाड़े पर अभ्यास कराया जाता है। आप देख सकते हैं शिवालय चतुर्वेदी जी साफा उड़ाकर एवं पटुका पहनाकर स्वागत करते हुए साथ ही सभी पहलवानों को बधाई संदेश भी दिए श्रीकांत शर्मा जी ने कि आप इसी तरीके से निरंतर अपने अभ्यास करते रहें। और साथ ही बताना चाहूँगा कि जैसे ही श्रीकांत शर्मा जी यहाँ से गए, उन्होंने फेसबुक पोस्ट पर यहाँ डाला भी है कि कुश्ती को मिट्टी के साथ मैट पर भी लाने की तैयारी है। तो उम्मीद करूँगा कि आप सभी इस अखाड़े के साथ जुड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा इस अखाड़े से लाभ लें कुश्ती की तैयारियों में। देखिए हनुमान पहलवान जी स्वागत करते हुए, साथ ही पहलवान यहाँ पर निरंतर अभ्यास करते रहते हैं। एक बार फिर से आपको सीधे अखाड़े की तरफ लेकर चलते हैं और दिखाते हैं कि आखिर किस तरह से श्रीकांत शर्मा जी ने पूरे अखाड़े का निरीक्षण किया और देखा कि आखिर पहलवान किस तरीके से पहलवानी की तैयारी करते हैं और क्या कुछ असुविधाएं हैं जो कि उनको हैं होती हैं इस तैयारी को करने में। उसका विशेष ध्यान रखते हुए आगे इस अखाड़े को और आगे बढ़ाने के लिए प्रयासरत रहने के लिए वादा भी किया है।